असलाम अलेकुम तो स्वागत है आप सभी का ग्यापन एकेडमी के इस नय बैच में और आज से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है तेंथ क्लास का न्यू बैच यानि की नया सेशन जो की 2022 से लेकर तेश तक का है तो जितने भी स्टूडेंट जो अभी अभी तेंथ क्लास में और उनका एक्जाम 2023 में होने वाला है ठीक है वो सभी स्टूडेंट इस चैनल के साथ जूड़ जाए क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप लोग के तिंथ क्लास के ओल सब्जेक्ट साइन्स असेश्टी हिंदी इंग्लिस मैथ उर्दू ओल सब्जेक्ट की तैयारी बहुत ह जीरो से हीरो बना दिये देखे तो अब नयवैट शूरू हो गया है पिछले वाले से से इसका पिछले वाले से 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 बहुत ही धमाकेदार बहुत जज़दार और जबरदस्त होगा क्योंकि इस से से सन में मैं लाइव भी आऊंगी बहुत जल्द अभी तो कोई एर्रेंजम पूर सकते हैं और मैं आप लोग का रिपलाई दूँए ठीक है तो फिलाल अभी जिस तरह मैं आप लोग को वीडियो अप्लोड करके पढ़ा रही हूं उस तरह पढ़िए और पुरे जोस जुनून के साथ नए बैच की और इस नए सेशन की शुरुआत कीजिए जब आप लो लोग को पढ़ाऊंगी उर्दू लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा ताकि मेरी रोज आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे और वीडियो को लाइक शव अगरा कर दीजिएगा तो चली अब भी नादेर की वीडियो की शुरुवात करते हैं देखिए आप लोग के टेंथ क्लास का उर्दू जो है उसमें दो बुक पढ़ना है एक है दरक्षा और दूसरा है रोश्नी सबसे ज्यादा कोशन जो है ना दरक्षा से पूछा जाता है दरक्षा के उर्दू के बुक से ठीक है अगर मैं बात करूं हंडिट परसेंट मेसे जो है ना एटीपरसेंट कोशन दरक्षा से पूछा जाता है और ट्वेंटी परसेंट 20 कोशन रोश्नी के बुक से पूछा जाता है सबसे ज्यादा जो important है यह आप लोगो का दरक्षा ठीक है ऐसा नहीं कि अर्भी लोगत में बात की जाए तो अर्भी लोगत अर्भी डिक्सनरी में हम्द का मानी होता है सिर्फ तारीफ करना लेकिन उर्दु शायरी के हिसाब से देखी जाती है तो उर्दु शायरी के हिसाब से हम्द का मानी होता है सिर्फ और सिर्फ अल्ला ताला की तारीफ करना तो हम्द उस नजम उस कवीता को कहते हैं याद रखिएगा हम्द क्या है कवीता है नजम हम्द उस नजम यान की कवीता को कहते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ अल्ला ताला की तारीफ वो तौसीव बियान की जाए जिसमें सिर्फ अल्ला ताला की तारीफ हो उस कवीता को बोल है तो आप लोगना मतलब होता है मर्तबे वाला इजट वाला ठीक है यानि कि उस खुडा की तारीफ हम्द खुड़ा या उस खुडा की तारीफ जो की बहुत बढ़ाई बहुत वाला है ठीक है और यह नशम में आप कोई दिकत नहीं मैं बहूं कि हम्द खुदायाजुजल के राइटर कौन है मुसनिफ आप लोग बोले जीगे इस कवीता के लिखने वाले कौन है तो शव्रम्र्ण कमाली के बारे में सबसे पहले जानी है क्योंकि एक्जाम में कोशन पूछ देता है ठीक है अब मैं आप लोग को जिस जिस पॉइंट पर नोक करूंगी कि ये एक्जाम में कोशन पूछ देता है वह आप लोग को माइंड में उसी वक्त फिट कर लेना है क्योंकि जहां-जहां मैं आप लोग को लोक करती हूं न कि यह देखिए यहां पर ध्यान रखिएगा कोशन पूछ सकता है वो पक्का है कि एक्जाम में पूछता है ठीक है तो फिलाल चिली शुरू करते हैं देखे श्रबनम कमाली का असल नाम जो है रियल नेम वह है मुस्तफा रजा ठीक है और इ कि शायर है वो यह हम्द भी लिखते है और उसके बाद से गजल और नजमें भी लिखते हैं ठीक है तो शबनम कमाली का क्या तखलूस है शबनम यानि कि अपने शेरो शायरी के लास्ट लाइन में क्या यूज करते हैं शबनम नाम यूज करते हैं तो इनका तखलूस क्या हो कोई और उप्सन में उन्हें सार्टिस दिया रहता है तो आप लोगों को टिक करना होता है ठीक है जीला सीता मड़ी के पुख्रेरा में शब्नम कमाली का तालुक बिहार से था ठीक है आगे बढ़िए शब्नम कमाली के कुछ शेरी मजमुई दिया गया है यानि कि शेर रोशा किताब प्रकाशित कर चुके हैं घजल और नजम के कई किताब जो हैं शब्नम कमाली के बारे में कुछ डिटल्स जो आप लोगों को याद रखना एक्जाम में कॉर्शन पुछ देता है अब मैं इस हम्द जो आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर है इस हम्द यानि कि इस कवीता अब मैं आप लोगों को एक एक लाइन पढ़कर खुलासा करती हूं देखिए सबसे पहले लाइन में शब्नम कमाली लिखे हैं कि खालिके दो जहां है तू इस देजल जलाल है यकता है तेरी जात पाक आली वह बेमिशाल है इसमें बोल रहे हैं शब्नम कमाली की लगता है तेरी जात पात यानि कि तेरी जात पात एक ही है तू आली भी है और तू बेमिशाल भी है ठीके आगे देखिए तेरे ही बाब फैद से मिलता है दो जहां को रिज्क सबकी हयात और मौत का मौला तुझे खयाल है इस लाइन में बोल रहे हैं शब्नम कमाली की तेर तो मौत का मौला तुझे ख्याल है यानि कि सबकी जिन्दगी और मौत का तुझे ही ख्याल है कब किसको मारना है कब किसको जिन्दा कर देना है यह सबका ख्याल जो है या खुदा तेरे पास ही है सबकी मतलब निर्ने तुझे लेता है ठीके कुदरत खास का तेरी अक्स है बज में कायनात कौन वा मका में जल्वगर तेरा ही एक जमाल है बोल रहे हैं कि इस मतलब दो जहां में तेरा ही जलक दिखाई देता है तेरा ही करिश्मा दिखाई देता है कौन वा मका में जल्वगर तेरा ही एक जमाल है चारो तरफ जो ह कायम है तेरे हुकम से आज भी नाजम जिंदगी तेरहुनप कहीं मिले तो या जिंदगी महाल है बोल रहे कि तेरही हुकम से या खुदा तेरही हुकम से हैं Nurse he दुनिया में जितने भी लोग हैं उन सभी की जिन्दगी तेरे ही हुकम से काइम है तेरे सिवा जो है ना ये जिन्दगी ना मुम्किन है अगर तू चाह दे तो ये जिन्दगी को छीन भी सकता है और तू चाह दे तो ये जिन्दगी दे भी सकता है ठीक है सहाबे अकल वह फह तेरे मर्तबे को तेरी इज्जत को तेरी बड़ाई तेरा मर्तबे को सिर्फ वही पहचान सकता है जो पढ़ा लिखा है जो साहबे अकल वफह में जिसके पास अकल है ठीक है जो समझदार है वही तेरे मर्तबे को समझ सकता है और जो साहबे अकल वफह में जो समझदार लोग ह उसको तेरी जात पर नाज है ठीके आगे बढ़िये लाख बरस अगर कोई हम्द वसाना तेरी करे हो सा कि हक अदा तेरा मुम्किन नहीं महाल है इसमें श्रब्नम कमाली बोल रहे हैं कि ए खुदा अगर कोई जो है लाखो बरस तेरी हम्द वसाना क्यों न कर ले हम्द का मतलब क्या होता है अल्ला ताला की तारीफ करना याद रखिएगा हम्द का मतलब क्या होता है अल्ला ताला की तारीफ करना ये भूलना नहीं है तो इसमें बोल रहे लहीं, कि अगर कोई लाखों साल तक तेरी हम्द उसाना करे, यानि कि तेरी तारीफ करते रह जाए, तेरी खुबी बै detail करते रह जाए, तेरे हक अदा करते रह जाए, तो भी ऐसा मुम्किन नहीं, वो तेरी सारे हक को अदा कर सके, ओग़े बढ़ ए, जल ही नजर की एक तलास है तेरे एक मूर की तलास है इस लुट्फ करम की एक नजर मौला यह अर्दल है एक मतलब नजर जलमते दहर में इस अंधेरी दुनिया में भी यह खुदा डाल दे आगे बढ़िए मकसदे नेक में सदा कर दे हमें तू कामयाब तेरे हुदूर खास में अ से मेरा यही अर्ज है कि मैं जो कुछ भी लक्षे प्राप्त करना चाहता हूं वो लक्षे को मैं प्राप्त कर सकूँ ठीक है अब देखिए लाश्ट लाइन है शबनमे बेनवा को भी देदे अरूज बंदगी फिक्र वतलब की रहा में आज यह पाए माले लाश्ट लाइन है और इसमें अपना तखलुस यूज कि ना शबनम कमाली जो है लाश्ट वे अपना तखलुस यूज की हैं शबनम कि शबनमे बेनवा को भी देदे अरूज बंदगी तो शबनम दिख रहा है ना आप लोगो तो इसी को बोलते है तखलुस ठीक है तो देखिए इसका मतलब क् कि शबनमे बेनवा को भी दे ले उरूज बंदगी बोल रहे हैं कि ए खुदा ये जो शबनमे बेनवा है अपने आपको बोल रहे हैं कि ये जो शबनम बेनवा हैं कि शबनम खामोस बैठा हुआ है चुप चप सहमा हुआ है उसकी जिन्दगी को तुम क्या दे दे तरकी की जिन्दगी बना दे ठीक है फिक्र वो तलब की रहा में आज ये पाये माल है यानि कि ये फिक्र वो तलब की रहा में तुझसे सिर्फ यही तलब है तलब है कि तू क्या कर दे मेरी जिन्दगी को तरकी की जिन्दगी कर दे मेरी जिन्दगी जो है बिलकुल मतलब खराब हो च इसरा एक एक लाइन पढ़कर मैं आप लोगों को खुलासा कर दी I think आप लोगों को बहुत ही बैतर तरीके से समझ में आया होगा अगर समझ में आया तो लाइक कर दिजिएगा वीडियो को और कमेंट में जरूर बताइएगा कि हां मुझे समझ में आया गया है तभी तो वीडियो में जिसमें सिर्फ और सिर्फ कोशन एंसर ही होगा ठीके और अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम लोग अभी लिखेंगी कोशन इंसर तो पिछले वाले सेशन में कोशन एंसर कराई थी वन बई वन करके चैप्टर का वान टू तू त्री करके ओल्ट का कोशन अगर आप चाहते हैं लिखना तो लिख सकते हैं लेकिन फिलाल तो मैं कराऊंगी कोशन एंसर अभी आप लोग निश्चिंत रहे हैं बहुत टाइम है अभी तो स्टार्ट हुआ है आप लोग का ठीक है तो इसी के साथ आप लोग का चैप्टर नंबर वन जो है वह कंप्ली के साथ तब तक के लिए जहन और खुदा हाफिज